नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF alert app, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी indian forest service examination की 2022 में, तो उसका मेंस एग्जाम का IFoS का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। तो रिजल्ट से रिलेटेड जानकारी के लिए बढ़ते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों, इससे रिलेटेड अन्य जानकारी के लिए आप इस अटैचमेंट्स को देख सकते हैं जो यहाँ गिवन है, और जो रिजल्ट नोटिस है मेंस का वो भी आप हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो रिजल्ट है ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के मेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे है। ये रिजल्ट जो यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट कराए गए थे 20 नवंबर 2022 से 27 नवंबर 2022 तक। जो भी कैंडिडेट्स के रोल नंबर यहाँ पे गिवन है नीचे, वो क्वालिफाई किए गए हुए हैं पर्सनालिटी टेस्ट के लिए इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन के। इन सभी कैंडिडेट्स का जो कैंडिडेचर है वो प्रोविजनल है और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पर्सनालिटी टेस्ट और इंटरव्यूज इन सभी कैंडिडेट्स के वो कराए जाएंगे ऑफिस में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के at Dholpur house, Shahjahan road, new Delhi. E summon letter जो है पर्सनैलिटी टेस्ट का वो अवेलेबल हो जाएगा कैंडिडेट्स को और वो कैंडिडेट्स डाउनलोड कर सकते हैं यूपीएससी की वेबसाइट से जो है www.upsc.gov.in या फिर upsc.online.in। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जो भी कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं पर्सनालिटी टेस्ट और इंटरव्यूज़ के लिए उनको फिल करना होगा और, और सबमिट करना होगा अपना डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म DAF2 जो मैंडेटरी है। तो आप इसको देख सकते हैं, इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। इस तरह से ये नोटिस है। जो मार्क्स हैं, मार्कशीट्स हैं कैंडिडेट्स की जो क्वालिफाई नहीं हुए हैं वो कमीशन की वेबसाइट पे 15 दिन बाद जो पब्लिकेशन होगा फाइनल रिजल्ट की उसके 15 दिन बाद अवेलेबल हो जाएगी और वो वेबसाइट पे 30 दिनों के लिए अवेलेबल रहेगी। नेम और रोल नंबर जो है QUALIFIED CANDIDATES के वो वेबसाइट पे भी अवेलेबल है जो है upsc.gov.in। तो इस तरह से जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं आपको आ, उसकी लिस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। तो इस तरह से QUALIFIED CANDIDATE की लिस्ट है, उन सभी कैंडिडेट्स के रोल नंबर यहाँ पे गिवन है जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए। तो अगर आपने इसका एग्जाम दिया था मेंस का तो आप रिजल्ट जल्द से जल्द चेक करें। रिजल्ट नोटिस आपको मैं प्लेटफॉर्म पे इजीली मिल जाएगा। जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं क्वालिफाई हुए हैं पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए उनके रोल नंबर्स यहाँ गिवन है। ये शीट आप हमारे प्लेटफॉर्म पे डाउनलोड करके देख सकते हैं। ये लिस्ट आपको मैं प्लेटफॉर्म पे इजीली मिल जाएगी। QUALIFIED CANDIDATE की लिस्ट है, रोल नंबर के हिसाब से आप इसको चेक कर सकते हैं। सभी कैंडिडेट जिनके रोल नंबर यहाँ गिवन है पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए हैं तो आप इस लिस्ट को हमारे प्लेटफॉर्म पर विजिट करके डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो आप इसको जल्द से जल्द चेक करें।
मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे राइट रिप्लाई का सेक्शन होगा, जहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये हमारा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेट कर रखे हैं। ये टॉप ऑर्गेनाइजेशन का सेक्शन है। ये अपडेट यूपीएससी से रिलेटेड है, तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे जो भी इससे रिलेटेड लेटेस्ट इवेंट्स है वो आपको यहाँ इजीली मिल जाएंगे। आपके लिए बहुत ही ईजी होगा इवेंट्स को सर्च करना। इस तरह से यहाँ पे एक इंस्टॉल ऐप का पॉपअप आएगा, जहाँ पे क्लिक करके आप इस ऐप को इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।